नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शेखर और स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Shikhar study point पर। तो दोस्तों, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं उत्तराखंड के महत्वपूर्ण प्रश्नों को, तो आप वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपने और पार्टों को नहीं देखा है तो उन्हें भी दोस्तों आप प्लेलिस्ट पर आकर स्पीड बढ़ाकर जरूर से देख लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, वीडियो की शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न है, प्रेम सभा की स्थापना किसने की थी? तो कई बार दोस्तों पूछा गया ये प्रश्न, प्रेम सभा की स्थापना किसने की थी? इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Govind Ballabh Pant. तो इनका नाम आपको जरूर से याद रखना है। प्रेम सभा की स्थापना दोस्तों काशीपुर में की थी, गोविंद बल्लभ पंत ने की थी और नागरी प्रचारणी सभा के रूप में दोस्तों ये भी प्रेम सभा की स्थापना की थी काशीपुर में गोविंद बल्लभ पंत ने। कब? 1914 में। तो ये भी दोस्तों आपको बिल्कुल याद रखना है। और इसके अलावा 1903 में दोस्तों गोविंद बल्लभ पंत जी के द्वारा ही हैप्पी क्लब की स्थापना भी की गई थी अल्मोड़ा में, ये भी याद रखिएगा। अभी तक के दोस्तों एकमात्र व्यक्ति उत्तराखंड के जिनको कि भारत रत्न से सम्मानित किया गया था उन्नीस सौ सत्तावन में। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा option number A, Govind Ballabh Pant. बाकी मोहन सिंह मेहता भी ऑप्शन में है, शोभन सिंह भी ऑप्शन में है, बद्रीदत्त पांडे, कुमाऊं केसरी बद्रीदत्त पांडे। मोहन सिंह मेहता दोस्तों जेल जाने वाले प्रथम व्यक्ति थे और इसका सही उत्तर हो जाएगा गोविंद वल्लभ पंत। अगला प्रश्न है, बंधु नामक समाचार पत्र को किसने प्रकाशित किया? शैलेश मटियानी, देवकी नंदन ध्यानी और शेखर पाठक, राम सिंह धोनी। अब दोस्तों यहाँ पर जितने भी ऑप्शन हैं इन्होंने किसी न किसी पत्र का दोस्तों प्रकाशन जरूर किया है। इसका सही उत्तर सबसे पहले देख लेते हैं बंधु का। इसका सही उत्तर है दोस्तों राम सिंह धोनी। बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है। बंधु नामक समाचार पत्र का प्रकाशन किसने किया था? राम सिंह धोनी ने। पहाड़ पत्रिका और पहाड़ संस्था दोनों दोस्तों शेखर पाठक, पहाड़ पत्रिका नैनीताल से निकलती है और पहाड़ संस्था दोस्तों ये भी आप याद रखना है कि शेखर पाठक इसके संस्थापक हैं। देवकी नंदन ध्यानी दोस्तों इन्होंने विजय नामक एक पत्र निकाला था, विजय नामक पत्र था, विजय था। और शैलेश मटियानी बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न दोस्तों, शैलेश मटियानी ने कौन से पत्रों का दोस्तों प्रकाशन किया था? विकल्प और जनपक्ष, दोनों याद रखिएगा, विकल्प और जनपक्ष। इसका सही उत्तर हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, बंधु राम सिंह धोनी। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी जल विद्युत परियोजना देहरादून में है? इनमें से आपको बताना है देवसारी जल विद्युत परियोजना, तुमड़िया डैम, लखवाड़ बांध या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों लखवाड़ बांध, जो कि देहरादून में है, यमुना नदी पर है। देवसारी दोस्तों चमोली में है और तुमड़िया दोस्तों ये कहाँ है? तो ये काशीपुर में है, उधम सिंह नगर में है। और इसका सही उत्तर है दोस्तों लखवाड़ बांध दोस्तों, क्योंकि ये यमुना नदी पर है, देहरादून में है। बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है लखवाड़ बांध वाला, पिछली बार भी पटवारी बना था, आने वाले किसी एग्जाम में फिर से आपको देखने को मिल सकता है।
अगला प्रश्न है, वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्म कब हुआ था? आता दोस्तों एग्जाम में आता है कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना कब आई। इसके अलावा कि तीस मई, तीस अप्रैल, सॉरी तीस मई को तो तिलाड़ी कांड था, तीस अप्रैल उन्नीस सौ तीस को दोस्तों पेशावर कांड हुआ था, इसके नायक, इसके हीरो। यहाँ पर दोस्तों पूछा गया है कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्म कब हुआ था। इसका सही उत्तर होगा दोस्तों देखिए पच्चीस तारीख तो सब में है, अब पच्चीस दिसंबर है, अक्टूबर है, नवंबर है, सितंबर है, तो पच्चीस दोस्तों दिसंबर है और अठारह सौ इक्यानबे को, पच्चीस दिसंबर अठारह सौ इक्यानबे को दोस्तों वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्म हुआ था। कहाँ? पौड़ी में। जनपद भी याद रखेगा, हो सकता है कि जनपद आ जाए कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली का जन्म कहाँ हुआ था, पौड़ी, चमोली, टिहरी, कुछ भी आ सकता है। तो पौड़ी में दोस्तों इनका जन्म हुआ था अठारह सौ इक्यानबे में, ये भी आपको याद रखना है। और इसके अलावा दोस्तों अभी मैंने आपको बताया जैसे वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना कब आई, कई बार कई बार दोस्तों एग्जाम प्रश्न पूछा जा चुका है। इसका सही उत्तर हो जाएगा वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर्यटन स्वरोजगार योजना एक जून दो हज़ार दो को आई। और इसके अलावा दोस्तों दो बट्टे अठारह इस बटालियन के दोस्तों ये सैनिक थे, दो बट्टे अठारह इस बटालियन के सैनिक थे। और इनके नाम पर दोस्तों डाक टिकट भी जारी किया गया था उन्नीस सौ चौरानबे में वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर, क्योंकि ये प्रश्न अभी तक नहीं आया कि वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर डाक टिकट कब जारी किया गया था, हो सकता है पूछ ले एग्जाम में। इसका सही उत्तर दोस्तों यहाँ पर जन्म पूछा है तो पच्चीस दिसंबर अठारह सौ इक्यानबे। बाकी और चीजें भी दोस्तों हमने इनसे संबंधित जान ली है। बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। अगला प्रश्न है, दयानंद सरस्वती किस वर्ष टिहरी आए? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, थोड़ा आपके लिए मुश्किल हो सकता है। अठारह सौ सड़सठ जिन्होंने उत्तर सोचा है या उत्तर दिया है, बिल्कुल आप गलत हैं। इसका सही उत्तर दोस्तों अठारह सौ पचपन में दयानंद सरस्वती टिहरी में इनका आगमन हुआ था, बिल्कुल याद रखिए। दयानंद सरस्वती के बारे में दोस्तों और चीजें जान लेते हैं। जैसे आपने पढ़ा होगा कि आर्य समाज की इन्होंने स्थापना की थी। आर्य समाज अठारह सौ कब? पिछहत्तर में। अठारह सौ पिछहत्तर में आर्य समाज की स्थापना की थी बम्बई में और मुख्यालय बनाया था लाहौर को। चलो ये देख लिया हमने आर्य समाज। और इसके अलावा आप इनसे याद रख सकते हैं कि वेदों की ओर लोटो का नारा दिया था इन्होंने, वेदों की ओर लोटो। ये भी दोस्तों बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये बन सकता है किसने दिया था, तो दयानंद सरस्वती ने। इसके अलावा दोस्तों दयानंद सरस्वती को भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता है, भारत का मार्टिन लूथर किंग भी कहा जाता है। ये भी दोस्तों याद रखिएगा, किसी एग्जाम में ये भी पूछा गया था। इसका उत्तर का अठारह सौ पचपन में आए थे टिहरी में। अगला प्रश्न है दोस्तों, बाकी एक्स्ट्रा फैक्ट कुछ हम जान ही ले रहे हैं और भी चीजें उनसे संबंधित। अगला प्रश्न है, भोटिया जनजाति में सगाई की रस्म को कहते हैं। जबरदस्त क्वेश्चन है। अपना पराया, थौची, बात कही नहीं, बात कट्टी हुआ दोस्तों, ये कही हो गया, ये होगा बात कट्टी। इसका अर्थ ही बताऊंगा मैं आपको, बात कट्टी क्या है करके। दामी, तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों थोची। तो भोटिया जनजाति में दोस्तों सगाई की रस्म होती है वो थोची। और जैसे यहाँ पर अपना पराया है, ये भी दोस्तों एक सगाई की रस्म है, पर ये भोटिया की नहीं है, ये दोस्तों थारू की। थारू की सगाई की रस्म है अपना पराया, ये आपको बिल्कुल याद रखना है। बात कट्टी दोस्तों जैसे थारू जनजाति में जैसे होता है कि उनकी जैसे शादी की तारीख मतलब कि डेट फिक्स हो जाती है, तो उसको दोस्तों कहते हैं वो बात कट्टी। और यहाँ पर है दामी, भोटिया लोग दोस्तों विवाह को दामी कहते हैं। इसका सही उत्तर होगा यहाँ पर थोची, ये बात कट्टी होगा। अगला प्रश्न है, दुर्गा देवी पंत की अध्यक्षता में कुर्मांचल महिला सुधार सम्मेलन का आयोजन किस जनपद में हुआ? अब दोस्तों यहाँ पर देखिए कुर्मांचल है और कुमाऊं के जनपद यहाँ पर सभी दिए हुए हैं, तो अल्मोड़ा होगा या नैनीताल होगा? दोस्तों इसका सही उत्तर होगा अल्मोड़ा में। अल्मोड़ा में किसकी अध्यक्षता में कुर्मांचल महिला सुधार सम्मेलन का आयोजन हुआ? तो दुर्गा देवी पंत। कहाँ हुआ? तो अल्मोड़ा में। सभी चीजें दोस्तों आपको याद रखनी है, जबरदस्त क्वेश्चन है। इसके अलावा दोस्तों ये 1932 की बात है, ये 1932 की बात है। और 1932 में दोस्तों पहले क्या हुआ था? पहले हुआ था दोस्तों कुमाऊं समाज सम्मेलन। पहले हुआ था क्या? कुमाऊं समाज सम्मेलन हुआ था 1932 में अल्मोड़ा में। इसकी अध्यक्षता की थी कुमाऊं समाज सम्मेलन की बद्रीदत्त जोशी ने, बद्रीदत्त पांडे नहीं, बद्रीदत्त जोशी। फिर उसके बाद दोस्तों उसके कुछ टाइम बाद हुआ था ये कुर्मांचल महिला सुधार सम्मेलन। तो ये आपको याद रखना है, इसका क्षेत्र का अल्मोड़ा में हुआ था। अगला प्रश्न है, किस कुमाऊं कमिश्नर ने सर्वप्रथम भोटिया शब्द का प्रयोग किया था? भोटिया शब्द का प्रयोग किया था। दोस्तों ये शायद लिखा है, आप भी मतलब सोच रहे होंगे कि ये क्या लिख दिया है। दोस्तों क्योंकि मैं जो भी ये प्रश्न होते हैं ये सब मैं कॉपी बनाता हूँ अलग से, ये मैं टाइप मैं खुद नहीं करता हूँ। तो इन्होंने भोटिया यहाँ पर शहद लिख दिया, इसके लिए सॉरी, <laughs> आप भी कहेंगे। तो भोटिया शब्द होगा दोस्तों, ये भोटिया शहद तो कुछ मतलब निरर्थक है, तो भोटिया शब्द होगा दोस्तों, इसके लिए माफी चाहूंगा। तो भोटिया शब्द का प्रयोग किया। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों रैमजे नहीं है, इसका सही उत्तर है ट्रेल, याद रखिएगा ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही उत्तर। और ट्रेल पर ही दोस्तों हिंदू धर्म प्रचार का प्रचार प्रसार का आरोप भी लगा था ट्रेल पर, ये भी आपको याद रखना है। ट्रेल ने दोस्तों पटवारी के पदों का सर्जन किया 1819 में। ट्रेल के समय दोस्तों आबकारी व्यवस्था आई, डबल लॉक व्यवस्था सब ट्रेल से संबंधित है। अस्सी साल बंदोबस्त 1823 में ट्रेल से संबंधित है। इसका सही उत्तर दोस्तों ट्रेल। अगला प्रश्न है, टिहरी रियासत में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई? टिहरी रियासत में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना कब हुई दोस्तों? 1934 में हुई थी। अब 1934 में दोस्तों शासक कौन थे उस समय? तो नरेंद्र शाह थे, नरेंद्र शाह थे। ये भी आपको बिल्कुल याद रखना है। टिहरी में, टिहरी रियासत में रेड क्रॉस सोसाइटी की स्थापना नरेंद्र शाह के समय हुई थी 1934 में, ये आपको याद रखना है। 1943 दोस्तों ऑप्शन है। 1943 में दोस्तों टिहरी में, टिहरी राज्य में टीका विधान पारित हुआ था, टीका विधान पारित हुआ था। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, इसका सही उत्तर होगा 1934।
अगला प्रश्न है, पंवार शासक कृषि उपज का एक तिहाई कर के रूप में लेते थे जिन्हें कहा जाता था। जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा तिहाड़। पंवार शासक कृषि उपज का एक तिहाई के रूप में लेते थे, उसे कहते थे तिहाड़। औताली दोस्तों एक प्रकार का राजस्व कर था। और यहाँ पर सदावर्त है, सदावर्त ये होता है कि ए, मतलब आप कह सकते हैं कि तीर्थ यात्रियों के लिए भोजन आदि की व्यवस्था ये होता है। तो यहाँ पर होगा दोस्तों तिहाड़। अगला प्रश्न है, एडवर्ड जिम कार्बेट पर डाक टिकट कब जारी हुआ? एडवर्ड जिम कार्बेट दोस्तों ये जो कार्बेट नेशनल पार्क है, यानी कि जिम कार्बेट हम कहते हैं, तो इनका नाम था एडवर्ड जिम कार्बेट, तो जिम कार्बेट नेशनल पार्क जैसे हम कहते हैं। तो यहाँ पर बताना है कि इनका जन्म कब हुआ था, सॉरी जन्म नहीं है यहाँ पर डाक टिकट है। जन्म दोस्तों इनका हुआ था, जहां तक मुझे याद है जन्म वहां से निकल गया, तो जन्म अठारह सौ पिछहत्तर में हुआ था। ये भी दोस्तों रामनगर है, नैनीताल, नैनीताल जनपद में जन्म हुआ था, रामनगर या कहीं तो इनका जन्म हुआ था, यहीं हुआ था। तो अठारह सौ पिछहत्तर में हुआ था नैनीताल जनपद में इनका जन्म। और इस पर डाक टिकट दोस्तों इन पर जारी किया गया था कब, अठारह सौ नहीं नहीं अठारह सौ तो ऑप्शन में ही नहीं है, उन्नीस सौ छिहत्तर में, ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ छिहत्तर में। लगातार दोस्तों स्क्रीन पर देखने से थोड़ा आंखें हटाता भी हूँ, एक तो आजकल चश्मा लग गया है थोड़ा, मतलब कि बाहर देख रहा था। तो इसका सही उत्तर होगा दोस्तों उन्नीस सौ छिहत्तर में इन पर डाक टिकट जारी किया गया था। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। उन्नीस सौ चौरानवे दोस्तों वीर चंद्र सिंह गढ़वाली पर जारी डाक टिकट जारी हुआ था उन्नीस सौ चौरानबे में, ये भी आपको याद रखना है, अभी हमने देखा था। तो बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ, और उससे पहले दोस्तों इनकी कुछ पुस्तकें देख लेते हैं कि जो एग्जाम बनती हैं। जैसे इनकी एक पहली पुस्तक थी वो एग्जाम में आता है man eater of Kumaon, man eater of Kumaon, man eater of Kumaon दोस्तों इनकी पुस्तक थी। टी ट्रॉप माई कुमाऊं ये इनकी पुस्तक थी। इसका सही उत्तर होगा उन्नीस सौ छिहत्तर। अगला प्रश्न दोस्तों, ये प्रश्न एग्जाम में पूछा जा चुका है, उत्तराखंड में अटल आदर्श ग्राम योजना किस वर्ष प्रारंभ की गई? जबरदस्त क्वेश्चन है दोस्तों, इसका सही उत्तर हो जाएगा वर्ष 2011 में उत्तराखंड में अटल आदर्श ग्राम योजना शुरू की गई। बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में बन सकता है ये प्रश्न। इसके अलावा दोस्तों ये भी याद रखिए कि अटल खाद्यान्न योजना कब शुरू हुई? अटल खाद्यान्न योजना तो ये हुई दोस्तों कब? 11 फरवरी 2011। अटल खाद्यान्न योजना 11 फरवरी 2011 को दोस्तों ये भी शुरू हुई थी, और अटल आदर्श ग्राम योजना ये भी 2011 में ही शुरू हुई थी। अगला प्रश्न है, काठ गोदाम किस नदी के तट पर बसा है? अगर आएगी दोस्तों काठ गोदाम किस नदी के तट पर बसा है, हल्द्वानी किस नदी के तट पर बसा है, और हल्द्वानी के पास की बात करें काठ गोदाम हल्द्वानी पास में। इसके अलावा रानीबाग, रानीबाग थोड़ा काठ गोदाम थोड़ा ऊपर पड़ता है रानीबाग। इसके अलावा लाल कुआं दोस्तों हल्द्वानी के पास ही है लाल कुआं। किस नदी के तट पर दोस्तों? ये हो जाएगा यहाँ पर हमारा गोला, गोला नदी पर के तट पर है, क्योंकि रामगंगा का मतलब नहीं बनता है, पनार थोड़ी दूर होगी है, कोसी भी नहीं। कोसी की अगर बात करें दोस्तों, कोसी के तट पर जैसे कौसानी हो गया, कौसानी, सोमेश्वर हो गया, और ये सब बसे हुए हैं। तो इसका सही उत्तर दोस्तों यहाँ पर गोला, गोला या कारगी। अगला प्रश्न है, instrument research and development establishment राज्य में कहाँ स्थित है? ये आपको यहाँ पर बताना है।
तो इसका सही उत्तर दोस्तों आपको ऑप्शन देखकर क्या लग रहा है? रुड़की, देवप्रयाग, काशीपुर, देहरादून, क्या उत्तर इसका होना चाहिए? Instrument research and development establishment राज्य में कहाँ स्थित है दोस्तों? ये हो जाएगा देहरादून में है। तो ये आपको बिल्कुल याद रखना है। I R D A, अब आपके मन में आ गया होगा दोस्तों, यही है, यहाँ पर पूरी फुल फॉर्म इसकी लिखी हुई है। तो ये दोस्तों हमारा देहरादून में। देहरादून में दोस्तों बहुत ज़्यादा आपको कोई भी संस्थान, बहुत सारी चीज़ें आपको मिलेंगी। केंद्रीय केंद्रीय वाले संस्थान भी हैं और कुछ जैसे भारतीय खान ब्यूरो, ये कहाँ है हमारा देहरादून में है। भारतीय सुदूर संविध संस्थान, ये कहाँ है देहरादून में। बहुत सारी चीज़ें दोस्तों देहरादून में है। और जैसे ये आता है कि कई अभ्यर्थी इसमें भी गलत करेंगे, जैसे एग्जाम में आएगा कि केंद्रीय भूजल संरक्षण अनुसंधान एवं प्रशिक्षण संस्थान कहाँ है, एग्जाम में आया था, वहाँ हैदराबाद होगा ऑप्शन में, कोलकाता होगा, नई दिल्ली होगा और देहरादून होगा। तो फिर एक नंबर गया वैसे ही। तो याद रख लीजिएगा केंद्रीय भूजल संरक्षण एवं प्रशिक्षण संस्थान दोस्तों देहरादून में ही है। बहुत सारी चीजें देहरादून में, वन अनुसंधान संस्थान, न जाने बहुत सारी चीजें इसका सूत्र का यहाँ पर देहरादून में। बाकी अगले वीडियो में देखेंगे किसी में संस्थान संस्थान। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय पुस्तक किसने लिखी? अगर दोस्तों आपने परीक्षावाणी पढ़ी हुई है तो ये प्रश्न आपको जरूर से आना चाहिए। इसका सही उत्तर दोस्तों हरीक लखेड़ा। अब हरीश ने दोस्तों ये परीक्षावाणी में हरी की लिखा था, तो वही यहाँ पर ऑप्शन भी है। तो हरीक लखेड़ा है इसका सही उत्तर। उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय पुस्तक दोस्तों इन्होंने लिखी है। हेमचंद्र सकलानी दोस्तों इनकी पुस्तक आपको परीक्षावाणी में मिल जाएगी, विरासतों की खोज, विरासतों की खोज। देवकी नंदन पांडे की दोस्तों दून और उसके आर्किटेक्ट, दून और उसके आर्किटेक्ट दोस्तों इनकी पुस्तक है देवकी नंदन पांडे की। इसका सही उत्तर का हरीक लखेड़ा। अगला प्रश्न है, याद कर लीजिए उत्तराखंड आंदोलन स्मृतियों का हिमालय। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सी पर्वत चोटी हिमालय में स्थित नहीं है? नंदा देवी अपने यहाँ, एवरेस्ट दोस्तों, एवरेस्ट तो वैसे हिमालय में, कामेट ये भी है। गुरु शिखर दोस्तों नहीं होगा क्योंकि गुरु शिखर माउंट आबू राजस्थान में है। इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन नंबर ए। अगला प्रश्न है, भैकल ताल एवं ब्रह्मा ताल दर्शनीय स्थल है। अगर दोस्तों ये ब्रह्मा ताल की जगह होता ब्राह्मी ताल, ब्राह्मी ताल, तो ब्राह्मी ताल दोस्तों कहाँ है? उत्तरकाशी में है। तो ब्रह्मा ताल, भैकल ताल दोस्तों ये है हमारे चमोली जनपद में, ऑप्शन नंबर डी। सुकुंडा ताल बागेश्वर में है, बहुत ज्यादा प्रसिद्ध है, एग्जाम में आता है। पार्वती ताल, राकस ताल, मानसरोवर ताल दोस्तों पिथौरागढ़ में, उत्तरकाशी में बहुत सारे ताल हैं, चमोली में बहुत सारे ताल हैं, डोटी ताल, बहुत सारे ताल हैं। इसका क्षेत्र का यहाँ पर हमारा ब्रह्मा ताल, भैकल ताल, ये है चमोली में। अगला प्रश्न है, केंद्रीय भ्रंश रेखा उत्तराखंड के किन क्षेत्रों से गुजरती है? जबरदस्त क्वेश्चन है। इसका क्षेत्र दोस्तों चमोली से भी, देव, देवलघाट से भी, गोपेश्वर से भी, ये सभी से, ऑप्शन नंबर डी। केंद्रीय भ्रंश रेखा दोस्तों किसके बीच स्थित है? केंद्रीय जो भ्रंश रेखा है दोस्तों ये बृहत हिमालय और मध्य हिमालय के बीच स्थित है केंद्रीय भ्रंश रेखा। तो इसका क्षेत्र का ऑप्शन नंबर डी। ये प्रश्न एग्जाम बन सकता है, तब मैंने आपको बताया। अगला, पंचगंगा में कौन सम्मिलित नहीं है? ये भी दोस्तों प्रश्न आपको परीक्षा में मिल जाएगा। पंचगंगा, जैसे आपने पंचप्रयाग में निम्न में से कौन सम्मिलित नहीं है, पंचकुंड में कौन सम्मिलित नहीं है, पंच केदारों में कौन सम्मिलित नहीं है, तो यहाँ पर है पंचगंगा। बाकी उनके बारे में अलग से बात करेंगे।
गंगा, भागीरथी, अलकनंदा, पूर्वी रामगंगा, यमुना। तो पंचगंगा में दोस्तों कौन सी है? यमुना है, अलकनंदा है, गंगा, भागीरथी, ये दोनों एक ही हैं, गंगा, भागीरथी। इसके अलावा दोस्तों मंदाकिनी और इसके अलावा धौली। तो पूर्वी रामगंगा दोस्तों नहीं है, इसका सूत्र होगा ऑप्शन नंबर सी। बाकी पंचप्रयाग कौन कौन से हैं? विष्णु प्रयाग, नंद प्रयाग, कर्ण प्रयाग और इसके अलावा रुद्रप्रयाग, देवप्रयाग। तो ये पंचप्रयाग हैं, ये भी आपको याद रखने हैं। तो इसका सूत्र का ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है, उत्तराखंड जैविक उत्पाद परिषद का गठन कब किया गया? इसका गठन दोस्तों क्यों किया गया था उत्तराखंड जैविक उत्पाद परिषद का? इसलिए दोस्तों क्योंकि उत्तराखंड में यानी कि राज्य में जैविक खेती को बढ़ावा देने के लिए उत्तराखंड जैविक उत्पाद परिषद का गठन किया गया था कब? तो ये किया गया दोस्तों 2005 में, बिल्कुल नहीं है, इसका सही उत्तर है 2003 में। 2003 में किया गया था उत्तराखंड जैविक उत्पाद परिषद का गठन। तो बिल्कुल याद रखिएगा दोस्तों, एग्जाम में आपको देखने को मिल सकता है। तो मिलते हैं बहुत जल्दी एक नए वीडियो में। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो लाइक करके जुड़ जाएगा। Thank you friend, thank you so much. अपना ध्यान रखिए और तैयारी करते रहिए।